नमस्कार, आप देख रहे हैं EK News24 और मैं हूं मधुबाला आपके साथ। छपरा के रौजा स्थित राजद के प्रधान जिला कार्यालय पर गुरुवार की सुबह में राजद कार्यकर्ताओं से प्रत्याशी डॉक्टर rohini acharya ने सीधे संवाद किया है। जी आपको बता दूं, वही मीडिया से बातचीत में उन्होंने Rajiv Pratap Rudy को बेवकूफ आदमी भी कह दिया है। अब इस पर रूडी की प्रतिक्रिया भी सामने आई है। खबर को पूरे विस्तार से जानेंगे, उससे पहले आपको बता दूं कि Rajiv Pratap Rudy ने rohini acharya को क्या कुछ कहा है। उन्होंने कहा है कि जिन बच्चों को आदत नहीं है धूप में निकलने की और घूमने की, ऐसे में वो चिड़चिड़ाहट हो जाती है। हम उनको इसके लिए माफ़ कर देते हैं। हम बस उनको इतना याद दिलाना चाहते हैं कि हम छियानवे में भी चुनाव जीते, निन्यानवे में भी चुनाव जीते, राज्यसभा भी गए और लालू जी से भी चुनाव लड़े और जीत हासिल कर दिखाएं। rohini acharya ने कहा कि देखिए यहाँ के लोग कितना आशीर्वाद प्यार दे रहे हैं। यह बेवकूफ आदमी है जो बार बार भाग जा रहा है, पांच साल पर एक बार चेहरा चमकाने के लिए आता है। उनके इस कमेंट पर अब Rajiv Pratap Rudy ने पलटवार किया है। उन्होंने कहा है कि जो बच्चे धूप में नहीं निकलते उन्हें अब धूप में चिड़चिड़ाहट होने लगी है। छपरा के रौजा स्थित राजद के प्रधान जिला कार्यालय पर गुरुवार की सुबह में राजद कार्यकर्ताओं से प्रत्याशी डॉक्टर rohini acharya ने सीधे संवाद किया है। वहीं मीडिया से बातचीत में उन्होंने Rajiv Pratap Rudy को बेवकूफ आदमी भी कह दिया। इस पर रूडी की प्रतिक्रिया सामने आई है। जिन बच्चों को आदत नहीं है धूप में निकलने की और घूमने की, ऐसे में वो चिड़चिड़ाहट हो जाती है। हम उनको इसके लिए माफ कर देते हैं। हम बस उनको इतना याद दिलाना चाहते हैं कि हम छियानवे में भी चुनाव जीते, निन्यानवे में भी चुनाव जीते, राज्यसभा भी गए और लालू जी से भी चुनाव लड़े और जीत हासिल कर दिखाएं। rohini acharya ने कहा कि देखिए यहाँ के लोग कितना आशीर्वाद प्यार दे रहे हैं। यह बेवकूफ आदमी है जो बार बार भाग जा रहा है, पांच साल पर एक बार चेहरा चमकाने के लिए आ जाता है। यह प्यार आशीर्वाद छोड़कर कोई बेवकूफी आदमी होगा जो भागता होगा। भाजपा के महामंत्री विवेक कुमार सिंह ने कहा कि rohini acharya में ज्ञान व समझ की कमी है, बदजुबानी उन्हें विरासत में मिली है। अमर्यादित टिप्पणी एवं बयानबाजी करना इनकी पारिवारिक आदत रही है। एक बार फिर से आपको बता दूं, लालू प्रसाद यादव की बेटी rohini acharya ने सारण से सांसद Rajiv Pratap Rudy पर जमकर निशाना साधा है। वहीं कैमरे पर ही उन्होंने Rajiv Pratap Rudy को बेवकूफ आदमी भी कह दिया है। इससे पहले रोहिणी ने बुधवार की जनसभा में कहा था कि वह सारण संसदीय सीट से पिता का कर्ज उतारने के लिए चुनाव लड़ रही है। वह सारण के लोगों की सेवा करना चाहती हैं। सारण के सांसद Rajiv Pratap Rudy पर लालू प्रसाद यादव की बेटी rohini acharya का गुस्सा फूट पड़ा है। जी हां, आपको बता दूं, गुरुवार को सारण में उन्होंने पत्रकारों से बातचीत भी की है और Rajiv Pratap Rudy पर बाहरी होने का आरोप भी लगाया है और कैमरे पर ही उनको बेवकूफ भी कह दिया है। दरअसल सारण लोकसभा सीट पर बीजेपी सांसद Rajiv Pratap Rudy का राजद प्रत्याशी rohini acharya से सीधा मुकाबला है। rohini acharya बीते कई दिनों से रूडी पर हमलावर हैं।
Rohini Acharya ने कहा कि ये बेवकूफ आदमी है जो बार बार भाग जाता है, पांच साल में एक बार आता है चेहरा चमकाने। ये आशीर्वाद और प्यार छोड़कर भागने वाला आदमी सिर्फ बेवकूफ ही होता है। उन्होंने यह भी कहा है कि उन्हें लोगों से खूब प्यार मिल रहा है। इस बार rohini acharya बहुत मतों से विजयी हासिल करेंगे, ऐसा rohini acharya ने लोगों से कहा है। rohini acharya ने बुधवार को सारण में एक जनसभा को भी संबोधित किया है और कहते उसमें सभा में कहा है, संसदीय चुनाव की यह लड़ाई मेरी नहीं सारण के लोगों की है। उनका तो बस यही संकल्प है कि सारण के लोगों का जो कर्ज उनके पिता पर है उसे उतारूं। यहाँ के लोगों के बीच रहकर सारण को संवारना है और इसे मैं पूरा कर दिखाऊंगी। लालू प्रसाद ने कहा कि सारण वासियों का कर्ज उतारने का यह संसदीय चुनाव एक मौका था। अपने दल के नेताओं और वरीय कार्यकर्ताओं से मैंने इस पर बात की तो सबने परिवार से उम्मीदवार देने की सलाह दी है। आप सभी की सलाह पर ही मैंने rohini acharya को सारण का प्रत्याशी बनाया। अब इन्हें लोकसभा तक पहुंचाना आप नेताओं और कार्यकर्ताओं की जवाबदेही है। मुझे अटूट विश्वास है कि बेटी रोहिणी ने जिस तरह मुझे बीमारी से उबारा, उसी तरह सारण की सेवा कर यहाँ के लोगों के कर्ज से उबारेगी। तो जैसा कि आपने सुना, rohini acharya ने कहा कि देखिए यहाँ के लोग कितना आशीर्वाद प्यार दे रहे हैं मुझे। यह बेवकूफ आदमी है जो बार बार भाग जा रहा है, पांच साल पर एक बार चेहरा चमकाने आ जाता है। यह प्यार आशीर्वाद छोड़कर कोई बेवकूफी आदमी होगा जो भागता होगा। इस पर भाजपा के महामंत्री विवेक कुमार सिंह ने कहा कि rohini acharya में ज्ञान व समझ की कमी है, बयानबाजी उन्हें विरासत से मिली है। अमर्यादित टिप्पणी एवं बयानबाजी करना इनकी पारिवारिक आदत रही है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए eknews24। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल eknews24 को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमारे Facebook पेज को देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को फॉलो करें। धन्यवाद।